तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? Welcome to another game play video. तो दोस्तों आज हम लोग खेलने जा रहे हैं freedom fighters. तो हाँ, ये एक बहुत ही ज़्यादा पुराना गेम है दोस्तों, लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोगों ने मुझे नीचे कमेंट किया था कि इस गेम को खेलने के लिए, तो मैंने सोचा कि चलो यार इस गेम का एक गेम प्ले डाल देते हैं। और वैसे भी जो जो गेम्स आप लोग नीचे कमेंट करते हो उन उन गेम्स को तो मैं खेलता ही खेलता हूँ। आपको पता होगा मैं सारे कमेंट्स रीड करता हूँ और ज़रूर से उनको रिस्पॉन्ड भी करता हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो freedom fighters को भी एक, एक बार खेल लेते हैं। वैसे बचपन में मैंने इस गेम को एक दो बार ऑलरेडी खेला हुआ है, लेकिन उस टाइम क्या होता है कि आपको पता होगा कि चिट कोड्स वगैरह आते थे, तो चिट कोड्स डाल के मैंने इस गेम को कंप्लीट कर लिया था, तो खास कुछ मज़ा दोस्तों आया नहीं था। लेकिन इस बार मैं ट्राई करूँगा कि पूरी तरह से स्टोरी के साथ इस गेम को खेलने के लिए। तो अभी वैसे कोई ज़्यादा टाइम वेस्ट यहाँ पर नहीं करते हैं और चलो इस गेम को अभी शुरू कर लेते हैं। तो अभी इस गेम का यहाँ पर कुछ इंट्रो वगैरह चल रहा है, आप यहाँ पर नीचे यहाँ पर पढ़ सकते हैं क्या लिखा हुआ है। लेकिन शॉर्ट में मैं यहाँ पर आपको एक स्टोरी इस गेम का बता दे रहा हूँ कि इस गेम का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है। तो बेसिकली 1945 का ये स्टोरी है, जहाँ पर क्या होता है कि जो सोवियत यूनियन होता है वो यूएस के ऊपर मतलब कि कब्जा कर देता है। तो यूएस के कुछ freedom fighters यहाँ पर सोवियत यूनियन के अगेंस्ट यहाँ पर लड़ते हैं और किस तरह से धीरे धीरे करके यूएस को आज़ाद करते हैं। तो बेसिकली यही टाइप के कुछ स्टोरी है। तो फिलहाल के लिए इस गेम का जो इंट्रो है मैं उसको यहाँ पर थोड़ा स्किप कर रहा हूँ और हम चलते हैं इस गेम के मेन्यू के ओर। तो यार इस गेम प्ले को स्टार्ट करने से पहले huge shout out to potato Anna gaming, PC ranks और सुधांशु शेखर बारिक। तो यार मुझे पता है कि मैं इतना बड़ा अभी नहीं बना हूँ कि मैं किसी को शाउट आउट दूँ, लेकिन फिर भी यार अगर आप लोग नीचे कमेंट कर रहे हो तो मैं यहाँ पर आपको शाउट आउट दे देता हूँ, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप भी चाहते हो कि मैं आपको कोई यहाँ पर छोटा सा शाउट आउट दे दूँ तो आप भी नीचे अपना नाम यहाँ पर कॉमेंट कर सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है ना। तो अभी चलो गेम प्ले को कंटिन्यू करते हैं। तो हम आ चुके हैं इस गेम के मेनू के ऊपर। तो सिंगल प्लेयर करते हैं और डिफ़िकल्टी हम ये सेकंड वाला रखते हैं। अच्छा, तो अभी नाम देना है हमको, तो नाम चलो यहाँ पर मैं अपना कुछ यहाँ पर नाम दे देता हूँ। क्या दे क्या दे, चलो मैं देता हूँ आरवी फाइटर, ठीक है। चलो ये वाला अच्छा रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं अभी। हम्म, ऑटो सेव को तो हम ऑन ही करेंगे। तो चलो अभी एक काम करते हैं, स्टोरी के ऊपर फटाफट से थोड़ा यहाँ पर फोकस कर लेते हैं, तभी जाके हमको गेम खेलने में और भी ज़्यादा मज़ा दोस्तों आएगा।
Anyway, when I couldn't pinpoint the exact location of my humble summer cottage in the... Let's see.
अच्छा, तो यहाँ पर ये गाड़ी चल रहा है और ये बंदा है और हाँ ठीक है चलो।
Isabella Angelina, a condo in Midtown Manhattan, a drain plug, and a leaky garbage disposal. Uh, do we have to get the crappiest route every Monday morning?
तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको शॉर्ट में स्टोरी बता देता हूँ कि यहाँ पर जो चीज़ें चल रहा है वो क्या चल रहा है।
I wish for once you'd just stay at the condo on the east side.
तो बेसिकली एक freedom fighter है जिसका नाम है इजाबेला अंजेला या फिर ऐसा कुछ टाइप का। तो इसका जो बॉयफ्रेंड होता है वो इस गेम का मेन हीरो का भाई होता है।
Isabella Angelina. She's that hot spokesbabe for the Warning Against Red movement?
तो उसको पकड़ने के लिए क्या होता है कि जो सोवियत यूनियन के आर्मी होते हैं तो वो इस आदमी के घर में अचानक से आ जाते हैं और आके यहाँ पर इजाबेला को ढूँढने लगते हैं।
I saw her on There's one here, read! Don't move, remain calm.
लेकिन यार जाहिर सी बात है वो इजाबेला के बारे में यहाँ पर बताता नहीं है।
Whoa.
तो यहाँ पर देखिए वो पूछ रहा है where is your girlfriend Isabella, तो ये यहाँ पर मना कर दे रहा है।
Where is your girlfriend? See? Girlfriend?
तो इसके लिए क्या हो रहा है कि इसको जो है पकड़ के यहाँ पर वो सोवियत यूनियन वाला ले जाते हैं इधर से।
I will ask again.
लेकिन यार तभी क्या होता है कि इस गेम का जो मेन हीरो होता है, जो माइक या फिर ऐसा कुछ नाम था उसका, तो वो क्या होता है कि यहाँ पर दरवाज़ा के पीछे छुप के एकदम से बच जाता है।
Where is I want to see a lawyer.
तो देखिए अभी जो हमारा मेन हीरो है वो इधर ये दरवाज़ा के पीछे छुप के यहाँ पर बच चुका है।
तो यहीं से ही हमारा स्टोरी यहाँ पर कंटिन्यू होने वाला है। तो देखिए स्टोरी यहाँ पर कंटिन्यू हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना होगा, तो बाहर चल के देखते हैं क्या कर सकते हैं हम। ओके, तो इस चश्मिश वाले अंकल को हमने बचा लिया है। तो यही हमें कुछ यहाँ पर थोड़ा बहुत चीज़ें सिखाएंगे।
It is fortunate that we found them.
mister Jones इसका नाम है।
Quickly, this way.
तो यही बेसिकली हमें गन चलाना, मोलिटोव फेंकना, क्या क्या चीज़ें करना, तो यही सारे चीज़ें वो हमें सिखाएंगे, तभी जाके हम अपने जो भाई को ले गए हैं तो उनको हम बचा सकते हैं।
Perfect!
तो यही सारी चीज़ें होगा यहाँ पर Basically.
He won't topple up anymore.
ठीक है, तो अभी हमें गन मिल चुकी है। ओके, ओए shit, लगा नहीं।
Hurry! We must not linger here.
तो इन सबको फटाफट से हम ख़त्म कर लेते हैं, ये तो कुछ भी नहीं है, बहुत ही आसान बात है ये सब।
More zombies! Kill them!
ठीक है, तो गन, वैसे मैंने इस गेम को खेला है तो मुझे तो कुछ खास दिक्कतें है नहीं, लेकिन स्टोरी वाइज ओके देखो <laughs> तो मिशन के वाइज तो नीचे जाके ही इनको मारना था, लेकिन मैंने तो ऊपर से ही इन सबको टपका दिया है।
We must leave now!
ओए बड़े, खोल इस दरवाजे को, खोल अगर। हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था कि यहाँ पर ऊपर से ही मैंने इन आदमियों को निपटा लिया। ओ शिट, ओ भाई क्या हुआ ये, देखो इसका हेल्थ जो है एकदम से यहाँ पर लो हो गया। अच्छा, तो अभी ये अंकल हमें Medkit लेना सिखाएंगे।
Please hurry! We must move on now!
वैसे मैं, मुझे आता है मेडिकेट लेना। देखो मैंने मेडिकेट भी ले लिया और हमारा जो हेल्थ है वो एकदम से यहाँ पर फुल भी हो गया, तो कोई दिक्कत वाली बात तो यहाँ पर है नहीं।
Good! You are ready for battle again.
अच्छा ठीक है, हाँ मेरे Battle के लिए तो रेडी हूँ, आगे चलो।
We're not out of the woods yet. It's us or them.
हाँ, तो अभी हमें किसको यहाँ पर रेस्क्यू करना होगा शायद, जो कि हमारे साथ बाद में यहाँ पर आगे भी मिशन कंटिन्यू करेगा या फिर क्या होगा, चलो देखते हैं। मुझे जितना याद है यहाँ पर हमें शायद किसी को, हाँ ठीक है, देखो जैसे ही मैंने यहाँ पर बोला था यहाँ पर कोई पड़ा है तो इसको हम रेस्क्यू कर लेते हैं। हाँ ठीक है, हाँ तो इस बंदे को हमने बचा लिया है, तो
He's wounded.
I got
ये आगे शायद हमारा कुछ काम आ जाएगा, क्या पता।
Save this last life.
Yo, that was close. I guess I owe you one, pal.
What's our status?
Okay, come with me, guys. I've got supplies that'll get us out of this
तो फिलहाल तो मैंने इसको बचा लिया। हाँ ये साउंड, ये साउंड मुझे यार बहुत दिन पहले मैंने इस साउंड को सुना था, गजब। इस गेम का जो साउंड है ना वो कसम से भाई खतरनाक वाला साउंड है। ठीक है, अभी क्या करना है हमें,
Grab a Molotov.
हाँ तो अभी हमें क्या है ना, Molotov फेंकना सीखना है।
Let's show the red.
ठीक है, हम्म ठीक है, तो पांच मोलिटो इसमें दे दिया है।
Throw those babies.
हाँ फेंकते हैं, चलो।
Oh, yeah, baby.
ओ भाई देखो
The Reich, and he's out.
खूबसूरत तरीके से इन सबको तो हमने मार लिया। ओ भाई इधर और भी यहाँ पर लड़के थे, ठीक है इनको भी मार लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। इस गेम का गन रिकॉइल सेटिंग भी थोड़ा अजीब सा है, मतलब कि रियल गन टाइप का, ऐसा नहीं है कि सीधा सीधा एकदम जाकर लगेगा, थोड़ा उस टाइप के यहाँ पर है।
No time to waste. They'll be back if we don't hurry.
<clears throat> वैसे कोई ज़्यादा यहाँ पर बड़ी बात है नहीं, आराम से लोग मर जाते हैं। <clears throat> बहुत इजी टाइप लगता है इधर मारना, तो कोई बड़ी बात तो इधर है नहीं।
Open this manhole with your wrench. We can escape to safety below in the sewer.
अच्छा यहाँ पर हमें इस सवर के नीचे जाना है। हाँ मुझे इतना याद है हम नीचे ही अपना बेस बनाएंगे सोवियत यूनियन से बचने के लिए। ठीक है, तो ऑटो सेव हो चुकी है गेम हमारा।
ओके अच्छा इधर क्या चला है तो मैं यहाँ पर आपको थोड़ा शॉर्ट में बताऊंगा थोड़ी देर बाद में, लेकिन फ़िलहाल मैं थोड़ा यहाँ पर फोकस करता हूँ और आपको बताता हूँ मैं थोड़ी देर बाद में यहाँ पर क्या हो रहा है।
Citizens of New York and comrades from the Soviet Armed Forces, welcome to our first news broadcast after today's events. My name is Tatiana Kempinski, and I will be your regular news anchor from now on.
तो इसका नाम है तत्रियाना, तत्रियाना केम्पिसी की <laughs> क्या ही अजीब नाम है यार।
I hope in time to obtain the cooperation of most of your familiar TV personalities once they return from a re-education program at our training facilities in Alaska.
तो बेसिकली ये Soviet union के लिए ही काम करती है लड़की, जो कि यहाँ पर ये press conference कर रही है। तो वो बता रही है अपनी कुछ गवर्नमेंट के चीज़ों के बारे में, तो कुछ खास ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें तो I think इधर कुछ चल नहीं रहा।
Meanwhile, I will make sure you get all necessary information about our efforts to restore peace and stability in your troubled country.
चलो फिर भी थोड़ा focus करते हैं। तो बेसिकली इधर क्या हो रहा है कि Soviet union का जो general है, जो इसका नाम, इसका नाम क्या है, general ततारिन जो है, वो क्या करता है कि यूएस के ऊपर पूरी तरह से यहाँ पर कब्जा कर लिया है।
Our Soviet leaders have been concerned for years by the plight of oppressed masses of Americans from further hardship later. So on behalf of the dedicated staff here at the studio and the glorious Soviet Armed Forces, welcome New York to a better future.
तो यही basically इस जो यूनियन है इनको एड्रेस कर रहा है। कुछ खास इंपॉर्टेंट चीज़ें चल नहीं रहा है, ये तो मैंने आपको गेम के Starting में ही बोल दिया था। और यहाँ पर देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं कि नीचे अपना जो एक टेम्पररी बेस है उसको यहाँ पर हमने बना लिया है। तो इधर से हम सारा चीज़ें यहाँ पर प्लान करेंगे और धीरे धीरे इसी चीज़ों के वाइज हम यूएस के ऊपर हम अपना कब्जा कर लेंगे। freedom fighter game है तो वही चीज़ें ही हम करेंगे ना, और क्या करेंगे। देखिए तो ये छोटा सा खूबसूरत सा टेम्पररी बेस हमने यहाँ पर बना है, जो कि एकदम से यहाँ पर अंडरग्राउंड है और कोई भी यहाँ पर सोवियत यूनियन का आर्मी आकर हमें ढूंढ नहीं सकता। लेकिन मुझे जितना याद आ रहा है आगे आने वाले अपकमिंग मिशन में ये जगह भी कोई कब्जा कर लेगा और हमें यही जगह को भी यहाँ पर छुड़ाना होगा। तो वैसे बहुत इंटरेस्टिंग गेम है ये। तो मैं हम ट्राई करेंगे कि इस पर चिट कोड वगैरह नहीं डालने के लिए, क्योंकि चिट कोड डालने से तो सारा मज़ा ख़राब हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर दो लोकेशन है।
This is our base.
तो सबसे पहले हम इस वाले लोकेशन पे चलते हैं, post office पर।
It's a safe We store the post office is a Soviet strong.
इतना जल्दी आ गया, ठीक है।
Yo, man, I gotta talk to you.
अच्छा आदमी से पूछते हैं क्या बोल रहा है।
Wanna blow that gas station?
अच्छा तो हमारे पास ये जो सी फोर है वो नहीं है।
You're gonna need some explosives.
अच्छा तो हमें सबसे पहले उस वाले लोकेशन पे जाना है, ठीक है।
Find some in the other neighborhood.
चलो ठीक है, आ, हाँ नहीं, पोस्ट पुलिस station पर जाना है हमें।
The post office is a Soviet strong. Secure the police station and liberate.
हाँ तो police Station से हमें सबसे पहले सी फोर लाना है और उसी सी फोर को हमें पोस्ट ऑफिस पर जाके उस गैस स्टेशन को डिस्ट्रॉय करना है। हमारा सबसे पहला वाला मिशन है ये, ठीक है। चलो तो सबसे पहले हम उस सी फोर को लाएंगे, इधर कहीं होगा शायद, चलो देखते हैं आगे जाकर। <clears throat> हम्म, हम्म। ये क्या बोल रहा है?
Please help! We're pinned down here.
हाँ ये राइट में मेरे को सी फोर दिख गया। हाँ ठीक है, तो सी फोर ले लिया मैंने। अब हम चलते हैं पोस्ट ऑफिस के ओर और पोस्ट ऑफिस पे हम आ, क्या करेंगे, इस सी फोर को डिस्ट्रॉय करेंगे, ठीक है ना। सॉरी सी फोर लगा के गैस स्टेशन को डिस्ट्रॉय करेंगे, ठीक है। चलो अभी हम पोस्ट ऑफिस चलते हैं। तो अभी हम दोबारा से आ चुके हैं अपनी यहाँ पर post office पर और इधर से ही हम वो सी फोर लगाएंगे, Destroy वगैरह करेंगे।
Yo, man, I gotta talk to you. Check that. You found some C4.
तो चलो अभी थोड़ा आगे जाके देखते हैं अभी क्या है।
All you gotta do now is blow the gas station.
ओ भाई साहब, इधर तो बंदे जग रहे हैं, इधर से लगे क्या, ट्राई करते हैं। शिट, हेडशॉट मिस हो गया। कोई बात नहीं, आगे जाके देख लेंगे इन सालों को, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। <laughs> देखो ये बंदा तो गया सबसे पहला वाला। इधर यार ये मशीन गन यहाँ पर लगा हुआ है, और क्यों यार अपना गन अमो वेस्ट कर रहे हो वैसे? इधर तो मशीन गन लगा है ना, और उसी को यूज़ कर लेते। ये कौन है, बात करते हैं।
No way, pal. No one gets by until Isabella is free.
अच्छा, ये बोल रहा है कि इजाबेला जब तक फ्री नहीं होती है तब तक भैया कुछ चीज़ें वो करेगा नहीं। तो बेसिकली जो इजाबेला थी तो वो इन सारे जो freedom fighters है उनको लीड करती थी, तो उन तो उसको ही सबसे पहले हमें आज़ाद करना होगा, उसके बाद ही जाके ये लोग हमारे बात मानेंगे। उससे पहले तो ये लोग भाई घंटा नहीं सुन रहा है ये आदमी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इजाबेला को आज़ाद करना है, ठीक है।
No way, pal. No one gets by until Isabella is free.
नहीं, सबसे पहले अभी तो हमें क्या करना है, हमें गैस स्टेशन को डिस्ट्रॉय करना है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं गैस स्टेशन किधर है, अभी थोड़ा ढूंढना पड़ेगा। अच्छा, तो ये हमारा गैस स्टेशन इधर दिख चुका है। ओके, तो इधर हमें आगे जाके सी फोर यहाँ पर लगा देते हैं। चलो ओके, तो सी फोर हमने अभी प्लेस कर दिया है। तो अभी थोड़ा दूर चलते हैं और वेट करते हैं, गैस स्टेशन फट जाएगा। शाबाश, हो गया सबसे पहला वाला मिशन। क्या करें, वीडियो को एंड करते क्या यहीं पर? नहीं, एक काम करते हैं, इजाबेला को आज़ाद करेंगे, उसके बाद ही जाके इस गेम प्ले को ख़त्म करेंगे, ठीक है ना। चलो आ, इधर रास्ता है क्या? ये आदमी अभी नहीं, अभी भी वो सेम बात ही बोल रहा है।
No way, pal. No one gets by until Isabella is free.
इजाबेला को तो आज़ाद करना ही करना होगा। तो अब हम एक काम करते हैं, हम चलते हैं नेक्स्ट वाले लोकेशन पर, ठीक है ना, जो पुलिस स्टेशन था उस पर चलते हैं अभी। तो अभी दोस्तों हम आ चुके हैं पुलिस स्टेशन पर, और अभी हमें क्या करना है, इस आदमी से बात करना है, ठीक है। तो देखते हैं, पूछते हैं अभी ये बंदा क्या बोल रहा है।
Thanks, man. Nice to get rid of the sniper. Listen, if you're going to infiltrate the police station, I recommend you use the subway tunnel.
Okay, तो मेरे पास गोल गोली तो बस तीस ही है, कोई बात नहीं है, अंदर जाके देख लेंगे। अच्छा बेटा, इसने स्पॉट कर लिया था मेरे को। चलो कोई बात नहीं, अंदर जाके देखते हैं थोड़ा। साले भाग किधर रहा है? हो देखो, शिट, आमो ख़त्म। कोई बात नहीं, पिस्तल है मेरे पास। ये एकदम भाई मूवी टाइप का मेरे को लग रहा है, एकदम खतरनाक वाला ये साउंड वाउंड आ रहा है, और ये लाइट वाइट इधर मतलब कि हो रहा है जो भी। ओके, तो मेजोरिटी बंदों को हमने अभी निपटा लिए हैं, अभी आगे ही एक दो बंदा बचा होगा शायद।
तो इस गेम पे हम यार बंदा नहीं बोलेंगे, मतलब कि वो फील नहीं आ रहा हम तो हम क्या बोलेंगे, सोल्जर बोलेंगे, ठीक है। ठीक है, तो अभी तो ये क्या बोल रहा है, हमें parking के थ्रू ही अंदर जाना होगा, ठीक है।
Enter the police station through the parking garage. Stay low, or the soldiers will spot you.
ओ भाई साहब देखो ऊपर कितने सारे बंदे हैं यार, अगर ऊपर के थ्रू गया ना तो भाई जान ले लेंगे ये, ये लोग मेरा। ठीक है, हम पार्किंग के थ्रू जाते हैं, कोई भी यहाँ पर दिक्कत वाली बात है नहीं। ओ देखो वो सारे बंदे अभी दूर हैं थोड़ा, तो अभी गोली चलाऊं? नहीं अभी मैं नहीं चलाऊंगा, थोड़ा आगे जाके चलाते हैं। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ इधर, इधर सही रहेगा शायद। चलो। <laughs> ओ भाई कोई भी नहीं मरा, शिट। ओ भाई बस चार ही बंदे यार, इन लोगों को तो मार लूँगा मैं जैसे। ओ भाई साहब देखो मेरे को यहाँ पर कहीं पर छुप के ना यहाँ पर हेल्थ पैक लगाना होगा। इसका मेरे इस गेम का मेरे को एक पता है सबसे अच्छी बात क्या लगता है, एक जो हेल्थ पैक है ना वो एक सेकंड में ही ले जाता है। वैसे यार लास्ट आदमी हमें ऑलमोस्ट मार ही देता है, इसको तो मैंने मार लिया। हेल्थ पैक लेने को मैं सोच रहा था लेकिन हेल्थ पैक तो मैं ले नहीं पाया, लेकिन फिर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उस लास्ट आदमी को मैंने एकदम से मुक्के से मार लिया। चलो अभी एक काम करते हैं, ऊपर चलते हैं। हेल्थ पैक थोड़ा ले लिया हमने, हम्म, थोड़ा आमो वामो ले लेते हैं। ठीक है, असल्ट राइफल पे तो अभी हमारे पास बहुत आमो आ चुकी है, अभी हम लड़ पाएंगे आराम से मेरे हिसाब से, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर होना तो नहीं चाहिए। चलो ऊपर देखते हैं। ओ भाई <laughs> साले किधर देख रहा था बे। तो ये भाई साहब एकदम यहाँ पर ऊपर <laughs> मज़े से यहाँ पर किसी को देख रहा था और नीचे से इसको हमने टपका लिया। तो यहाँ पर कुछ मोलोटोव फेंक, तो मैं मोलोटोव एक फेंक दिया लेकिन कोई इधर मरा नहीं। चलो इन सब गुंडे को थोड़ा बहुत इधर हम फिनिश कर लेते हैं और अभी ऊपर जाएंगे हम, ठीक है ना। इन सबको मारेंगे पहले और उसके बाद हम ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो ऊपर अभी काफ़ी सारे गुंडे ख़त्म हो चुके हैं और अभी हम ऊपर आ चुके हैं। ओ भाई देखो, तो हम जस्ट ऊपर आए थे और ऊपर आने के बाद भी इतने सारे बंदे इधर भी है और पीछे से भी पड़ रहे भाई, कितने सारे हैं इधर, बहुत सारे सोल्जर है इधर। ठीक है, तो एक एक करके इन सबको मार लेते हैं और इधर ही, इधर ही कहीं वो इजाबेला होगी तो उसको भी हम आज़ाद कर लेंगे आराम से, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं।
<laughs> देखो बाहर आ रहा था ये बंदा छुप छुप कर। ठीक है, तो इसको हमने मार लिया। तो अभी पीछे से चलते हैं और ऊपर चलते हैं और ऊपर चलते हैं। नहीं ये वाला रास्ता है नहीं, दूसरे वाले रास्ते पे जाना होगा। ये वाला रास्ता तो ब्लॉक है। ठीक है, वह तू क्या कर रहा है? ये कैसे बच गया था यार, मेरे को पता नहीं चला इसको तो बारे में। तो इधर के साइड भी और बंदे होंगे क्या? नहीं। ओ भाई साहब कितने सारे सोल्जर है यार इधर तो। तो मैं एक काम करता हूँ, थोड़ी थोड़ा गेम प्ले में यहाँ पर आपको थोड़ा स्किप कर देता हूँ और थोड़ा आगे ले चलता हूँ यार। इतने सारे गुंडे, इतने सारे यहाँ पर सोल्जर है तो इन्हीं सबको तो मारेंगे हम, कोई भी नया चीज़ है नहीं, तो थोड़ा स्किप कर लेता हूँ मैं, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर सारे गुंडे को हम मारने के बाद इधर हमें फाइनली इजाबेला मिल ही गई। तो यहाँ पर देखिए अभी कुछ ही कुछ ही गुंडे यहाँ पर बचे हैं, तो इन सबको हमने मार लिया। तो अभी इजाबेला हमें मिल चुकी है, तो इसको सबसे पहले हम आज़ाद कर लेते हैं।
Don't forget the flag.
ओके, तो इसको हमने आज़ाद कर लिया। उसके बाद अभी हम क्या करेंगे, इस जो सोवियत यूनियन का इधर फ्लैग लगा हुआ है तो इसके एकदम चोट से इधर हम चेंज कर लेंगे और यहाँ पर यूएस का फ्लैग लगा देंगे, ठीक है। ओ भाई साहब देखो, तो हमारा सबसे पहला वाला मिशन यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना होगा, हमें जाना होगा पोस्ट ऑफिस पर। तो आई थिंक कि आज के लिए बहुत ही ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है ऑलरेडी, यहाँ पर हो चुका होगा शायद 20-30 मिनट तो हो ही चुका होगा।
Follow me, Chris. I'll take you to the safe house.
तो अभी दोस्तों एक काम करते हैं, इस गेम प्ले को इधर से यहाँ पर ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वाले एपिसोड पे हम पोस्ट ऑफिस के अंदर जाएंगे और अंदर जाने के बाद हमें क्या होगा कि अंदर जाके हम और भी ज़्यादा मिशंस को करेंगे।
Yes, and I owe it all to this man.
उधर का जो फ्लैग है उसको भी हम चेंज करके इधर यूएस का फ्लैग लगा देंगे। और लेकिन एक और नया चीज़ इंट्रोड्यूस होगा जो कि इधर आपको, जो कि आपको इस वाले एपिसोड पर दिखा नहीं है। तो हमें क्या होगा कि दो बॉडीगार्ड्स टाइप के लोग मिलेंगे जो कि हमारे सारे कमांड वगैरह को फॉलो किया करेंगे। तो वो बहुत ही ज़्यादा कूल चीज़ है, आपको मैं नेक्स्ट एपिसोड पर डिटेलली दिखाऊंगा।
This is only a temporary base. We're using it as a staging place for this mission.
तो उस इस गेम का जो एआई है ये बहुत ही ज़्यादा पुराना है, लेकिन फिर भी अभी के भी टाइम पे भी ये बहुत ही बेहतरीन काम करता है।
And like it or not, you have a new profession now. Freedom fighter.
तो वो चीज़ें हम देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं पर से ख़त्म करते हैं और आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको तो पता है क्या करना है, आपको लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। आप ही का वीडियो है, जो दिल करे वो कर देना, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लो। तो मिलेंगे यार बहुत ही जल्दी एक नेक्स्ट वाले वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।